Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am PIYUSH. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम कवर कर रहे हैं dfccil exam के लिए जो आपका customer relations का पर्टिकुलर सेक्शन है, और इसमें अभी हम crm का आर्किटेक्चर देखने लग रहे हैं। और बेसिकली यहाँ पे हम बात करने वाले हैं आज एसएफए की, ठीक है, यानी कि सेल्स फोर्स ऑटोमेशन की बात करेंगे। और one of the most important lecture है आज का आपका, ठीक है। तो सारी चीज़ें बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि सेल्स फोर्स ऑटोमेशन जो है आपका पिछली बार इसके फुल फॉर्म तक तो पहुँचे हैं, बट, अ, कुछ आपका अंदर भी पूछ सकते हैं, क्योंकि पिछली बार जो इन्होंने डीप में पूछा है वो एनालिटिकल से पूछा है, ठीक है। एनालिटिकल crm के थोड़ा डीप में गए हैं तो ऑपरेशनल के में भी आराम से जा सकते हैं, ठीक है। तो ये बात है। और आज की आपकी क्लास नंबर देखते हैं भाई कौन सी है, wait a second, class number है आज आपकी 28। और इससे पहले अगर आपने 1 टू 27 क्लासेस नहीं की हैं तो वो जाकर के कर लेना। हर चीज़ को मैंने बहुत ही एसोसिएटेड वे में रखा है और मार्केटिंग समझने में आपको यहाँ की अंडरस्टैंडिंग चाहिए ही चाहिए, ठीक है। और ये जो सेशंस हैं आपको मार्केटिंग में भी बहुत हेल्प करेंगे। अलग-अलग टाइप की मार्केटिंग जो होती है ना, उसकी जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग बनेगी वो यहीं से बनेगी, और फिर मैं आपको चीज़ें मार्केटिंग में सीधी-सीधी करा पाऊंगा, है ना। और मार्केटिंग आपका कम क्लासेस में भी खत्म हो जाएगा, इससे ये फायदा हो जाएगा, है ना। चलो शुरू करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं, देखो भाई यहाँ पर आते हैं, सबसे पहले हम देखने वाले हैं हम आज टच पॉइंट्स, ठीक है, कि टच पॉइंट्स क्या-क्या होते हैं। जैसा कि मैंने कल आपको बताया था कि हम टच पॉइंट के बारे में बात करेंगे। तो बेसिकली जो आपका सबसे पहले टच पॉइंट होता है, ये क्या होता है कि कोई भी टाइम है आपका, कोई ऐसा टाइम, एक पर्टिकुलर टाइम है जहां पर आपका कोई पोटेंशियल कस्टमर, यानी कि जो आपका प्रोस्पेक्ट है, ठीक है। प्रोस्पेक्ट क्या होता है, जब आपका उसने अभी आपसे कोई सामान लिया नहीं है, यानी कि वो पोटेंशियल कस्टमर हो गया आपका। तो कोई भी प्रोस्पेक्ट, कोई पोटेंशियल कस्टमर या फिर कस्टमर आपकी ब्रांड के कांटेक्ट में आता है, ठीक है। क्या आता है आपकी ब्रांड के कांटेक्ट में। चलो एक बार डेफिनेशन लिखाता हूँ, फिर आप इसको, आपको इसका मतलब समझाऊंगा, ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चंस बनते हैं इससे। डेफिनेशन देखो क्या होती है, touch point is a touch point, यानी कि जो टच पॉइंट होता है वो क्या होता है, a touch point is any time, ठीक है। ये क्या है आपका, कोई ऐसा टाइम है, कोई भी टाइम हो सकता है, any time a potential customer, a potential customer, ठीक है। अब देखो बेसिकली यहाँ पर मैं अब पोटेंशियल कस्टमर वर्ड क्यों यूज कर रहा हूँ, प्रोस्पेक्ट वर्ड का यूज नहीं क्यों नहीं कर रहा हूँ, तो ये बात समझो यार, ये छोटी-छोटी बातें ही तो आपको क्वेश्चन में लैंग्वेज से बनेंगे और खुद से आपको ये सब तो सोचना है। यहाँ पे प्रोस्पेक्ट का मतलब होता है वो हमारा कस्टमर नहीं है लेकिन हमारी ब्रांड उसे अप्रोच कर रही है। लेकिन अभी मैं जब आपको टच पॉइंट के थोड़ा सा डीप में लेके जाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि पूरे तरीके से ये पोटेंशियल कस्टमर होते हैं, यानी कि जरूरी नहीं है कि वो आपका प्रोस्पेक्ट ही हो, वो हमारा पोटेंशियल कस्टमर भी बन सकता है, ठीक है। तो बाकी थोड़ा सा डिफरेंस है, बस स्लाइट सा, इतना माइन्यूट सा डिफरेंस है, अभी आपको मैं समझाऊंगा एग्जांपल देके तब समझ आएगा, ठीक है। कोई बात नहीं अगर अभी नहीं भी आ रहा तो। तो पोटेंशियल कस्टमर और कस्टमर, यानी कि आपका कोई पोटेंशियल कस्टमर है या फिर कोई कस्टमर ऑलरेडी बन चुका है, all right, comes in contact, comes in contact यानी कि वो कहां पर आ रहा है भाई, कॉन्टैक्ट में आ रहा है, किसके, विथ योर ब्रांड।
विथ योर ब्रांड, यानी कि आपकी ब्रांड या फिर आपकी जो कंपनी है, बेसिकली आपकी कोई कंपनी होती है वो पर्टिकुलर ब्रांड ही तो है एक, तो विथ योर ब्रांड। अब ध्यान देना कब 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 आ रहा है, बिफोर, ठीक है, क्या हो गया बिफोर, और इसके अलावा ड्यूरिंग, बिफोर ड्यूरिंग, और इसके अलावा क्या आ जाता है and post purchase, before during and post purchase. यानी कि कोई कस्टमर है या फिर आपका कोई पोटेंशियल कस्टमर है, वो आपकी ब्रांड के कांटेक्ट में आ गया और वो उससे पहले आया, यानी कि उसका जो भी उसने परचेज करी है ना उसके पहले, उसके परचेज करने के टाइम पे या और या फिर परचेज करने के बाद में, जितनी बार भी वो आपकी ब्रांड के साथ कांटेक्ट में आएगा, वो क्या कहलाते हैं, वो जो पॉइंट्स होते हैं ना, या फिर वो जो टाइम पीरियड होता है उसको हम क्या बोल देते हैं, टच पॉइंट्स बोल देते हैं। समझ रहे हो, बहुत ही ईजी है यार, क्या दिक्कत है इसमें। उस टच पॉइंट क्या हो गया, वो पॉइंट्स हो गए जब जब हमारा कस्टमर हमारी ब्रांड के टच में आ रहा है, उसने परचेज करने से पहले, परचेज करने के टाइम पे और परचेज करने के बाद में। अभी देखो, अब थोड़ा सा और समझते हैं इसको। टच पॉइंट्स हो गए ना, कस्टमर टच पॉइंट जो होता है वो मेनली फोकस करता है कि हमारे क्या-क्या कस्टमर है, कब कब आपकी ब्रांड से वो कस्टमर आपके टच में आ रहा है या फिर आपकी ब्रांड से कब कब एसोसिएट हो रहा है। अब मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल देता हूँ। सपोज करो कि मैं हूँ, ठीक है, ये मैं खड़ा हुआ हूँ बढ़िया। अब मैं यहाँ पे खड़ा था, मेरा फ्रेंड आया और मैं सोच रहा हूँ कि यार मुझे करना क्या है, आज क्या खरीदेंगे बताओ यार, आज क्या खरीदने का मन है आप लोगों का? चलो यार आज एक काम करते हैं, शूज़ खरीदते हैं। आपकी जॉब लग गई, आपने बढ़िया नाइकी के शूज़ खरीदने गए आप, ठीक है। अब शूज़ आप खरीदने, आप यहाँ पे बैठे-बैठे सोच रहे हो यार मुझे शूज़ खरीदने हैं। आपका एक फ्रेंड आया, बिल्कुल बढ़िया चलते हुए आया और इसकी भी जॉब लगी हुई है, अच्छी खासी जॉब कर रहा है। इसने बोला तुम क्या कर रहे हो यार आजकल, जॉब वगैरह तुम्हारी लग गई है और आप बोल रहे हो अरे मुझे शूज़ खरीदने हैं। तो उसने बोला एक काम करो, नाइकी के शूज़ खरीदो, बहुत अच्छे होते हैं, कंफर्टेबल होते हैं और आपको उसकी, उसका वो दिखने में जो लुक्स हैं वो भी परफेक्ट होते हैं उसके। आपने कहा अच्छा ऐसा है क्या, ठीक है यार नाइकी के शूज़ ले लेते हैं। तो ये क्या हो गया आपका यहाँ पे सबसे पहले डब्ल्यू ओ एम हो गया, यानी कि जो आपका वर्ड ऑफ माउथ होता है ना, ये भी आपका किसमें आता है, टच पॉइंट है ये, ध्यान देना वर्ड्स पे बिल्कुल। ये क्या है आपका एक टच पॉइंट बन गया, यानी कि आप उस ब्रांड से जब इस पर्टिकुलर पर्सन ने डब्ल्यू एम के थ्रू आपको किसके बारे में बताया, नाइकी के बारे में बताया ना, तो आप क्या बन गया यहाँ पे एक टच पॉइंट क्रिएट हो गया। फिर आप क्या करोगे भाई, आपने कहा ठीक है चलो यार नाइकी के शूज़ खरीदने हैं, वेबसाइट पे गए, आपने सबसे अच्छा, आपने बैठे-बैठे अपना अगर आपको शूज़ ऑर्डर करने हैं तो आप क्या करोगे, या तो वेबसाइट पे जाओगे या फिर आप उनके स्टोर पे विजिट करोगे। तो ये दूसरा टच पॉइंट बनेगा। आप उनके वेबसाइट पे गए, आपने उनका कोई भी प्रोडक्ट वगैरह देखना स्टार्ट किया, आपने, आप उनके स्टोर पे गए, आपने शूज़ वगैरह देखने स्टार्ट किए, ये क्या है, दूसरा टच पॉइंट बन गया। अब आप क्या करोगे भाई, वेबसाइट पे आपको कोई एक पर्टिकुलर मॉडल वहाँ पे पसंद आ जाएगा या फिर स्टोर पे जाके आपका कोई एक शू आपके फिट हो जाएगा पैर में, आपको मस्त एकदम चकाचक लग गया, आपने कहा ठीक है यार ये शू मुझे लेना है। अब अगर आपको वो शूज़ लेने हैं फिर आप क्या करोगे, ट्रांजैक्शन करोगे। क्या करोगे, ट्रांजैक्शन। जब आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो ये थर्ड यहाँ पे क्या बन गया, ट्रांजैक्शन का देखो यहाँ से एनी गायब है। हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना कि आप हिंदी मीडियम से हो चाहे इंग्लिश मीडियम से हो, जो भी लिख रहे हो ना, लिखने में बिल्कुल परफेक्शन होना चाहिए, स्पेलिंग्स हमेशा सही होनी चाहिए, ठीक है। देखो ट्रांजैक्शन जब भी आप कर रहे हो तो उस टाइम पे क्या होना, क्या होगा, यहाँ पे आपका एक और टच पॉइंट क्रिएट हो गया कि नहीं हो गया? अरे बोलो हाँ। अगर यहाँ पर आप क्या होगा कि बिलिंग, आप यहाँ पे क्या करोगे, बिलिंग आएगी आपकी, बिलिंग होगी तो यहाँ पर फिर से एक टच पॉइंट क्रिएट होगा, ठीक है। यानी कि अगर आप ऑनलाइन कर रहे हो तो ऑनलाइन भी बिलिंग तो आएगी, ठीक है, समझ रहे हो ना बात को। चलो इसके बाद क्या हुआ, आपने सपोज करो आपको थैंक यू कार्ड दिया यहाँ पे कंपनी ने या फिर स्टोर ने आते हुए आपको यहाँ पे थैंक यू कार्ड दे दिया एक, तो ये जो थैंक यू कार्ड है ना, ये भी आपका क्या हो गया, एक और टच पॉइंट क्रिएट हो गया। बात की गहराई तक पहुंच पाएगी नहीं पहुंच पाए? अरे देखो चीज़ों को समझना बहुत जरूरी है, एग्जामिनेशन में आपको ये डिट्टो उठा के कहीं से नहीं आने वाला, समझ रहे हो, जितने क्वेश्चन है ये है वो है, ये जो अंडरस्टैंडिंग बनेगी वही आपका काम देगा। और जहाँ जहाँ थ्योरी बता रहा हूँ वो थ्योरी अच्छे से लिख लेना, ठीक है। तो बात समझ में आ रही है। इसके बाद में सपोज करो मेरा यहाँ पे शू के ऊपर वारंटी थी वन ईयर की, और वन ईयर से पहले ही मेरे शूज़ जो है वो मुझे फिट नहीं हो रहे हैं। अब मैं गया भाई, मैंने सर्विस एंड सपोर्ट टीम से बात करी, क्या किया मैंने, सर्विस एंड सपोर्ट टीम से कॉन्टैक्ट लगाया। तो सर्विस एंड सपोर्ट टीम से जब मैं कांटेक्ट कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पर भी मेरा फिर से क्या हो गया, टच पॉइंट क्रिएट हो गया। तो ध्यान दे पा रहे हो आप, जब यहाँ पे आपका क्या हुआ, कोई पोटेंशियल कस्टमर है उसके पास में डब्ल्यू ओ एम पहुंचा, वहीं से टच पॉइंट बनने शुरू हो गए इस ब्रांड के लिए। मैं खरीदने गया, यानी कि ड्यूरिंग द, क्या लिखाया था मैंने, ड्यूरिंग द परचेज भी आपके टच पॉइंट क्रिएट होते हैं और पोस्ट परचेज भी आपके टच पॉइंट क्रिएट होते हैं। अरे बोलो हाँ, समझ में आया क्या? फटाफट से हाँ बोलते जाना है, ठीक है ना। <clears throat> चलो ये सब हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ यार, यहाँ पे ना कई सारे पॉइंट्स होते हैं, अलग-अलग कंपनी के ऊपर डिपेंड करते हैं, अलग-अलग सिनेरियो पे डिपेंड करता है। तो ये मैं आपको कुछ ये समझ लो कि एकदम ये जो है ना, ये जो आपको क्रीम निकाल के दे रहा हूँ मैं कि बिफोर परचेज कहाँ कहाँ पर आपके टच पॉइंट्स बन सकते हैं, क्योंकि यहाँ से ना एग्जाम्पल उठा के दे देगा आपको कि बताओ भाई थैंक यू कार्ड दिया है मैंने, ये क्या आपका टच पॉइंट होगा कि नहीं होगा, या फिर ये बिफोर परचेज टच पॉइंट है, आफ्टर परचेज टच पॉइंट है, ऐसा, ठीक है। तो मैं आपको जो पॉइंट लिखवा रहा हूँ ना, बिल्कुल ध्यान से समझना है और इसको लिख लेना है। ड्यूरिंग परचेज हो गया, देन आपके टच पॉइंट कहाँ पर बनते हैं, आपका आफ्टर परचेज, ठीक है। ये तीन पीरियड होते हैं आपके टच पॉइंट बनने के। अरे बोलो हाँ, क्लियर है क्या? चलो <clears throat> एक बार मैं जरा आ, देखो रेड पेन देखते हैं यहाँ पे। बिफोर परचेज की जब हम बात करते हैं, ध्यान देना, बिफोर परचेज की जब हम बात करते हैं तो हमें कहाँ कहाँ से पता चल सकता है। एक तो सोशल मीडिया हो गया, सोशल मीडिया याद आ रहा है, मैंने आपको एक सोशल सीआरएम के बारे में बताया था, याद है सारी चीजें कि नहीं है? हाँ, डेली डेली रिवाइज किया करो सारा कुछ पीछे का। सोशल मीडिया हो गया, देन आपका रेटिंग्स एंड रिव्यूज। क्या होता है जब हम कई बार आपको रेटिंग्स एंड रिव्यूज दिखती हैं तो उसके थ्रू भी हम ब्रांड के लिए अट्रैक्ट होते हैं और फिर उससे हम उसके हम पोटेंशियल कस्टमर बन जाते हैं, यानी कि हम उसका सामान देखने के लिए रेडी बैठे हैं।
अब ये चीज़ हो गई, ठीक है। और प्रोस्पेक्ट, अब समझना यहाँ पर क्या है, आपको बात ना सोशल मीडिया के थ्रू पहुँच रही है, रेटिंग्स एंड रिव्यूज के थ्रू आप यहाँ पे अपना इनिशिएटिव ले रहे हो कंपनी के पास जाने का। तो प्रोस्पेक्ट क्या होते हैं, जबकि प्रोस्पेक्ट वो होते हैं जो, अब मैं आपको थोड़ा सा चलो यार डिफरेंशिएट कराता हूँ, अब समय आ गया है। देखो यहाँ पर बात क्या है ना, देखो ये है एक कंपनी वाला, कंपनी के अंदर यहाँ पे मार्केटिंग टीम वाला बैठा है, ये आप बैठे हो, आप कस्टमर हो। जब ये आपको अप्रोच करेगा तो इसके लिए आप क्या रहोगे, प्रोस्पेक्ट रहोगे। लेकिन यहाँ पर जब आप खुद ही इसके पास में जा रहे हो, यानी कि आपको खुद ही लग रहा है कि अरे मुझे इसके पास जाके देखना चाहिए इसका सामान, तब आप क्या होते हो, पोटेंशियल कस्टमर होते हो, ठीक है। तो एक जो आपका प्रोस्पेक्ट है वो भी पोटेंशियल कस्टमर हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये चीज थोड़ी सी याद रखनी है। नाउ सोशल मीडिया हो गया, रेटिंग्स हो गई, रिव्यूज हो गई, देन इसके बाद में टेस्टिमोनियल्स हो गए, ठीक है। क्या हो गया, टेस्टिमोनियल्स हो गए। तो यहाँ पर इसलिए हमने एक वर्ड यूज किया है पोटेंशियल कस्टमर। हमने बार बार ये नहीं किया कि प्रोस्पेक्ट भी होना चाहिए, क्योंकि पोटेंशियल कस्टमर मीन्स उसमें प्रोस्पेक्ट भी अपने आप इंक्लूडेड है। समझ रहे हो ना ये बात। चलो, तो हर चीज का, हर वर्ड का कुछ ना कुछ मतलब होता है, जब तक आप उसके मतलब तक पहुंचोगे नहीं तब तक काम चलेगा नहीं, ठीक है। टेस्टिमोनियल्स हो गए। नाउ वर्ड ऑफ माउथ, एक तो डब्ल्यू ओ एम भी इंक्लूड कर लो। देन आपका यहाँ पे एक हो जाता है कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट, ठीक है। कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट क्या होता है कि एक कम्युनिटी में आप यहाँ पे उठते बैठते हो, वहाँ पे भी आपको चीज़ें पता चल रही हैं, या फिर एक पर्टिकुलर कम्युनिटी है उसमें आप इन्वॉल्व हो और वहाँ पर वो कंपनी अपना सपोज करो कैंपेन ही चला रही है, तब भी उसमें इन्वॉल्व होने की वजह से आपको उस कंपनी के बारे में पता चलेगा, ठीक है। ये होता है कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट। देन आपका एडवर्टीजमेंट हो गया, ठीक है। एडवर्टीजमेंट, ये कुछ याद आ रहा है एडवर्टीजमेंट के बारे में? मैंने आपको एक्सटर्नल एनवायरनमेंट बताया था, कहाँ बताया था, चलो कमेंट करके बताओ, हमने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के बारे में कहाँ पर बातें की थी। अब देखो ये मैं, मैं आपको ना, मैंने क्यों पहले इतने सारे मॉडल्स कराए, ये सब समझाया, ये सब बताया, क्यों बताया, क्योंकि अब यहाँ जो अंडरस्टैंडिंग का लेवल बन रहा है ना, उसको कोई हिला ही नहीं सकता है, ठीक है। देन आपका मार्केटिंग एंड पीआर टीम हो गई। अब बात की गहराई तक पहुँच पाए, जो मार्केटिंग टीम आपको अप्रोच करेगी वो क्या होगा, वो बनेगा प्रोस्पेक्ट। तो यानी कि प्रोस्पेक्ट ऑलरेडी इंक्लूडेड होते हैं आपके पोटेंशियल कस्टमर में, समझे कि नहीं, बोलो हाँ। <coughs> चलो अब ड्यूरिंग परचेज की बात करें तो ये सारे टर्म्स होते हैं। देखो परचेज करने से पहले आपका इतनी सारी चीजें हो सकती है कि मार्केटिंग टीम आपको अप्रोच करेगी, पीआर टीम याद है ना, पीआर टीम क्या है, पब्लिक रिलेशन। नाउ एडवर्टीजमेंट हो गया, ये सब बातें खैर आपको समझ में आई होगी। नाउ ड्यूरिंग परचेज आपके क्या क्या टच पॉइंट बनते हैं, ये सारे क्या लिखा है मैंने, ये सभी हैं टच पॉइंट्स, ठीक है। क्वेश्चन अगर आपसे पूछ ले सोशल मीडिया पे मैंने कोई आपका आर्टिकल देखा तो वो मेरे लिए टच पॉइंट होगा कि नहीं होगा, तो भाई होगा, ठीक है, क्योंकि आप उस ब्रांड के साथ उसके टच में आ गए हो। क्लियर है। चलो अब ड्यूरिंग परचेज की बात करते हैं, वेट अ सेकेंड। <coughs> तो एक दो तो आपके यही हो गए, पहला वाला डाल दो यहाँ पे वेबसाइट, वेबसाइट पे मैं विजिट कर रहा हूँ, या फिर दूसरा वाला मैं स्टोर पे विजिट कर सकता हूँ, तो ये ड्यूरिंग परचेज वाला टाइम पीरियड हो गया। देन थर्ड नंबर पे आपका आएगा कैटलॉग, यानी कि अगर मैं जाकर के, मैंने क्या बोला, मैं वहाँ पर के वहाँ पे जाऊँगा स्टोर में या फिर मैं वेबसाइट पे विजिट कर रहा हूँ, तो मैं क्या देख रहा हूँ, मॉडल्स वगैरह सर्च करूँगा ना, तो वही सब आता है आपका कैटलॉग में। देन फोर्थ नंबर पे आता है आपका प्रमोशंस। क्या हो जाएगा भाई प्रमोशंस, यानी कि आप यहाँ पे क्या बोल रहे हो प्रमोट करने के लिए कि ड्यूरिंग परचेज आपको बोला गया, इसका एग्जांपल मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। देखो आप किसी मॉल में गए, ठीक है, मॉल में तो ऐसा नहीं होता कि एक ब्रांड की चीज़ें लगी हों, वहाँ पे नाइकी के शूज़ भी पड़े होंगे, रीबॉक के शूज़ भी पड़े होंगे, और आपका और कौन सी ब्रांड होती है, लल्लू पंजो, ठीक है, वो भी सबके पड़े हैं, ठीक है। तो खैर ये हो गया। अब लेकिन आपको वो, वो जो नाइकी वाला प्रोडक्ट था ना, उसके पास में प्रमोटिंग लगा था टैग कि भाई अगर आप ये लोगे तो आपको पॉइंट्स मिल जाएंगे या फिर आपको इतना ऑफ मिलेगा। तो वो प्रमोशन के टाइम भी अगर आप उसको देख रहे हो, प्रमोशन को आप विजिट कर रहे हो या फिर किसी वेबसाइट पे विजिट कर रहे हो पर्टिकुलर। अब जैसे वेबसाइट में आप ऐसा उठा लो जो आपका अमेजॉन फ्लिपकार्ट है, वहाँ पे आप शूज़ के लिए देख रहे हो, लेकिन आपने नाइकी का शू देखा, उन्होंने अपना प्रमोशन दिखा दिया आपको, तो ये भी क्या हो गया, आपका टच पॉइंट, टच पॉइंट बन गया, ठीक है। अरे बोलो क्लियर हुआ क्या? चलो देन आपका आता है स्टाफ। क्या हो जाता है, स्टाफ और सेल्स टीम। यानी कि अब वहां पे जब आप विजिट करोगे स्टोर पे तो दिखता नहीं आपको, आपसे आके बोलते हैं सर आपको क्या लेना है, कितने साइज का आपका, आ, कितने साइज का आपका शू वगैरह है, ठीक है। तो ये सब पूछने के लिए जो आपका स्टाफ और सेल्स टीम से आपका यहाँ पे बनता है, आ, आपका टच पॉइंट यहाँ पे फॉर्म हो जाता है, ठीक है। फिर आपका फ़ोन सिस्टम हो गया। क्या हो गया भाई, फ़ोन सिस्टम। तो फ़ोन सिस्टम भी यहाँ पे हो जाता है ड्यूरिंग द परचेज. इसके बाद आपका लास्ट बनता है पॉइंट ऑफ सेल, यानी कि जब आप सामान खरीद रहे हो तब भी आपका एक पॉइंट यहाँ पे टच पॉइंट बन रहा है। अरे बोलो हाँ क्लियर हुआ क्या? ये सभी हो गए ड्यूरिंग परचेज वाले। देन यहाँ पे अगर हम आफ्टर परचेज की बात करते हैं तो आफ्टर परचेज क्या होता है? आप यहाँ पे सबसे पहली बात तो भैया बिलिंग कराओगे कि नहीं कराओगे? हाँ, कि बिना बिलिंग करा के लेके आने का मन है। फिर इसके बाद में आपका सेकंड नंबर पे आ जाता है ट्रांजैक्शनल ईमेल। भाई ट्रांजैक्शन किया है तो आपका ट्रांजैक्शनल ईमेल वगैरह आते हैं ना, अगर आपने ऑनलाइन पेमेंट कर दिया है, ठीक है, तो वो जो ईमेल वगैरह आ रहे हैं वो ब्रांड की तरफ से आ रहा है आपको अलर्ट कि भाई ट्रांजैक्शन आपका सक्सेसफुल हो गया है इसके लिए, ठीक है। अगर आप किसी ब्रांड को पेमेंट करते हो ना तो आता है ये मैसेज। तो वो जो ट्रांजैक्शनल ईमेल आ रहा है वो भी आपका ब्रांड से वहाँ टच हो रहा है कस्टमर का, तो वो भी एक टच पॉइंट बन गया, ठीक। इसके बाद में क्या होता है, मार्केटिंग ईमेल्स आ गए। क्या हो गया, मार्केटिंग ईमेल, यानी कि अप सेलिंग क्रॉस सेलिंग के लिए आपका कंपनी अप्रोच कर रही है आपको। इसके बाद में फोर्थ पॉइंट पे आपका क्या हो गया, ऑनलाइन हेल्प सेंटर हो गया। आपका प्रोडक्ट में कोई प्रॉब्लम आ गई और आप ऑनलाइन हेल्प ले रहे हो, ऑनलाइन हेल्प सेंटर्स, तो ये भी आपका टच पॉइंट बनाता है। और सपोज आपने लैपटॉप वगैरह लिया है और लैपटॉप खराब हो गया तो आप सर्विस सेंटर पे जाओगे, तो सर्विस सेंटर पे भी आपका क्या बन रहा है, उस ब्रांड के साथ में एक टच पॉइंट फॉर्म होगा। इसके बाद में आपका सिक्स नंबर पे उठा लो अपना ये आ, क्या बोलते हैं उसको, service and support team. Service centre मैंने लिखा दिया ना, हाँ, सर्विस एंड सपोर्ट टीम। तो सर्विस एंड सपोर्ट टीम आपकी ऑनलाइन भी हो सकती है और ऑफलाइन, यानी कि जो स्टोर्स वगैरह होते हैं या फिर जो आपके सर्विस सेंटर है उस फॉर्म में भी हो सकती है। देन सेवंथ वन की बात करें तो यहाँ पे जो आपके लॉयल्टी प्रोग्राम्स चलते हैं, लॉयल्टी प्रोग्राम मैंने आपको समझाया हुआ है, तो कंपनी आपको जब लॉयल्टी प्रोग्राम देगी तो उसके लिए वो आपसे कॉन्टैक्ट करेगी ही करेगी, और जैसे ही कॉन्टैक्ट करेगी तो आपका क्या फॉर्म हो जाएगा, टच पॉइंट फॉर्म हो जाएगा। इसलिए मैंने देखो ये टच पॉइंट वाली चीज़ जो है ना वो अभी इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि अब अंडरस्टैंडिंग आपको बहुत अच्छी आई होगी। तो हर चीज़ को यार एक तो मैं हमेशा बोलता हूँ रखने का ना एक थोड़ा वो होता है कि आप किस जगह किस चीज़ को प्लेस कर रहे हो, ठीक है। तो ये सब बातें हैं। आई होप आपको अब टच पॉइंट्स वाली बात क्लियर हो गई होगी। लाइफ में कभी टच पॉइंट में दिक्कत तो नहीं आएगी, अरे फटाफट से बोलो हाँ, ठीक है ना। चलो टच पॉइंट यहाँ पे आपके फिनिश हो गए।
और इनको आप नोट डाउन कर लो, ये मोस्ट कॉमन टच पॉइंट्स हैं, बाकी अब आप खुद से सोच भी सकते हो, ठीक है। और इससे ज़्यादा पेपर में कुछ पूछेगा भी नहीं। क्लियर हुआ? चलिए अब हम यहाँ पे देखो बात कर रहे थे कि यार जो आ, हमारा सीआरएम है वो चार चार टाइप में है, ठीक है, जिसमें से कि एक तो आपका स्ट्रेटेजिक हो गया, तीन होते हैं आर्किटेक्चर, तीन क्या होते हैं आर्किटेक्चरल होते हैं आपके। देन उसमें से हमने बात करी यार ऑपरेशनल सीआरएम की, ठीक है। ऑपरेशनल सीआरएम में हमने देखा इसके भी तीन टाइप, कौन सा, एक तो service automation, market automation, then आपका क्या होता था सेल्स फोर्स ऑटोमेशन एसएफए। हमने यहाँ पर आपका जो मार्केटिंग ऑटोमेशन है ये निपटा दिया पूरा, यहाँ से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं, कैंपेन मैनेजमेंट हो गया, जितने भी बनते हैं ना वो सारे हमने खत्म कर लिए। ना अब हम बात करने वाले हैं आज सेल्स फोर्स ऑटोमेशन की, ठीक है। किसकी बात करेंगे भैया आज? सेल्स फोर्स ऑटोमेशन की बात करेंगे। और आज ये लेक्चर करने के बाद में ना आपको लाइफ में कभी भी sales force auto sales SFA में ना कभी कोई डाउट आने ही नहीं वाला है, ठीक है। शुरू करते हैं यार इसको। अच्छा, अब आपको यहाँ पे एक चीज की अंडरस्टैंडिंग आ रही है क्या कि ये जो सीआरएम है ना, इस सीआरएम से ही कहीं ना कहीं हम इस सीआरएम में यूज कर रहे हैं मार्केटिंग का, ठीक है। किसका यूज कर रहे हैं? मार्केटिंग का। तो बेसिकली मार्केटिंग में ज़्यादा कुछ अब अंडरस्टैंडिंग करने को रह नहीं गई है, बस हमें इसके जो इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं, मॉडल्स हैं, क्या-क्या मार्केटिंग होती है, बस उन्हीं चीज़ पे ध्यान देना है। इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ मार्केटिंग के अंडरस्टैंडिंग के लिए जो लास्ट के लेक्चर्स आपके चल रहे हैं ये एक ब्रिज का काम करने वाले हैं, ठीक है। और बस आपका कुछ दिनों में ये भी फिनिश कर देंगे सीआरएम को, अंत समय आ ही गया है। खैर, सेल्स फोर्स ऑटोमेशन, राइट। तो ये जो सेल्स फोर्स ऑटोमेशन है, मैंने आपको कल बताया था कि यही जो है एक्चुअल ऑपरेशनल सीआरएम हुआ करता था। अब देखो कैसे एसएफए इंट्रोड्यूस किया गया आपका नाइनटीन नाइंटीज़ में। आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया था सीआरएम जो एक्चुअल आपका स्टार्ट हुआ है वो नाइंटीज़ से स्टार्ट हुआ है। इस टाइम पे कंप्यूटर्स वगैरह काफ़ी अच्छे से बन रहे थे और एसएफए का इसमें इंट्रोडक्शन हुआ। जब एसएफए का इंट्रोडक्शन हुआ ना उस टाइम पे ये सीआरएम अपने टाइप्स में नहीं था, यानी कि आर्किटेक्चर ऑफ सीआरएम इतना ज़्यादा डिफाइंड नहीं था। लेकिन बाद में क्या हुआ, इस एसएफए को ही एक पर्टिकुलर नाम दिया इन्होंने, क्या, ऑपरेशनल सीआरएम। फिर और आगे चल करके इसमें जब और अच्छा ऑटोमेशन आया और चीज़ें इंट्रोड्यूस होने लग गई, तो फिर इस ऑपरेशनल सीआरएम में ही एसएफए के अलावा इन्होंने सर्विस ऑटोमेशन को डाल दिया और मार्केटिंग ऑटोमेशन को भी डाल दिया। तो अगर कभी पूछे what is the original, what is the original form of operational CRM, तो वो क्या होती है, एसएफए होती है, यानी कि सेल्स फोर्स ऑटोमेशन होती है। अब बात की गहराई तक पहुंच पाए कि ये आपके लिए क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Now when I am talking about sales force automation, तो अब आपके माइंड में थोड़ी थोड़ी पिक्चर बननी चाहिए। और हाँ, मैंने आपको इसका इंट्रोडक्शन मैं आपको करा चुका हूं, अब मैं आपको इसकी वास्तविकता से इसका परिचय कराता हूं, ठीक है। ये है क्या, कैसे कैसे चीज़ें हुई और यहाँ से क्या क्वेश्चन सब पूछे जाएंगे, ठीक है। क्योंकि उस टाइम अगर मैं इतना ज्ञान आपको दे देता तो आपकी थोड़ा सा बाहर से जाने लगता, ठीक है, कुछ कुछ बच्चों के। कोई बात नहीं, क्योंकि देखो सारे बच्चों को ही देख के चलना पड़ता है। All right, sales force automation जब भी मैं बोलता हूँ इसका मतलब कुछ नहीं है, बस छोटा सा मतलब है। एक बार डेफिनेशन लिखो इसकी कि S F A, S F A क्या होता है ये, is a application, is a application या फिर इज द बोलो, ठीक है, is the application is the application of computerized technology, of computerized technology, यानी कि जो कंप्यूटराइज्ड टेक्नोलॉजीज होती हैं, computerized technology to support sales people, to support sales people, sales people, यानी कि किसको सपोर्ट करती है एसएफए। तो ऑफ कोर्स जब यहाँ पे सेल्स फोर्स ऑटोमेशन हो रहा है तो ये सेल्स पीपल जो हैं उनको ही सपोर्ट करती है, ठीक है, एंड सेल्स मैनेजमेंट, ठीक है, and sales management, and sales management, ठीक है, in the achievement of their, in the achievement of their, achievement of their, अरे यार ये पेन हाँ चल रहा है, अब achievement of their work related objectives, work related objectives, ठीक है, ऑब्जेक्टिव्स। तो अब जरा यहाँ पर इस चीज को समझना, क्या बोला मैंने, ये एसएफए क्या है, एप्लीकेशन है, यानी कि हम यहाँ पर जब यूज करते हैं ना कंप्यूटराइज्ड टेक्नोलॉजी का, कहाँ पर यूज कर रहे हैं, किसको सपोर्ट करने के लिए, जो हमारे सेल्स पीपल हैं, जो हमारे सेल्स मैनेजर बैठे हुए हैं, सो that वो अपना जो उनका वर्क रिलेटेड ऑब्जेक्टिव है ना उसको पूरा कर पाए, ठीक है। ये बेसिक सा डेफिनेशन होता है आपका एसएफए का। नाउ इस एसएफए में ना अगर मैं आपसे बात करता हूँ, एक होता है इसमें एसएफए की जब भी बात करोगे तो उसमें एसएफए इकोसिस्टम आता है, F S F A ecosystem, ठीक है। F S F A ecosystem का क्या मतलब है, इसमें आपका कितने पार्ट्स हैं, यानी कि क्या-क्या चीज़ें इसमें यूज करते हैं हम, किन-किन चीज़ों की यूज जरूरत पड़ती है एक एसएफए को स्टैब्लिश करने में, ठीक है। तो देखो तो देखो यहाँ पर अब ये जो एसएफए का इकोसिस्टम है, बड़े ध्यान से समझना, जितनी भी बातें बताऊंगा यार इसकी अंडरस्टैंडिंग लेना बहुत जरूरी है। इवन मार्केटिंग में भी चीजें यहाँ से रिलेटेड आपको मिलने वाली हैं। देखो पहला वाला जो इकोसिस्टम का पार्ट होता है वो हो जाता है अपना एसएफए सॉल्यूशन प्रोवाइडर बोलते हैं इनको, ठीक है। इवन इसकी तो आपको कंपनी भी बताऊंगा। अब ये जो आपका क्वेश्चन बना था ना सेल्स फोर्स वाला, कंपनीज मैंने आपको बताई, ये कंपनी वो कंपनी, कहाँ से बने ये क्वेश्चंस, अब आपको ये भी पता चलेगा। एसएफए सॉल्यूशंस प्रोवाइडर्स, ठीक है, एसएफए सॉल्यूशंस प्रोवाइडर्स पहली कंपनी हो गई। दूसरी सॉरी पहला आपका ये एसएफए इकोसिस्टम का पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट होता है आपका हार्डवेयर एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। क्या होता है, hardware and infrastructure vendors, infrastructure क्या है यार ये, इंफ्रास्ट्रक्चर वेंडर्स, क्लियर है, ये आप एक बार लिखो। Then यहाँ पे थर्ड नंबर का जो इकोसिस्टम बनाता है वो हो जाती है आपकी सर्विसेज, ठीक है। ये तीन मिलकर के ही एक एसएफए इकोसिस्टम को क्रिएट करते हैं, यानी कि जो आपका एसएफए है, सेल्स फोर्स ऑटोमेशन है, वो पूरा इन्हीं तीनों पे टिका हुआ है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है एसएफए सॉल्यूशंस प्रोवाइडर। समझते हैं इसके बारे में क्या चीजें हैं, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है।
देखो, इससे आपको और ये भी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी कि एसएफए होता क्या है। जैसे मैंने आपको बहुत पहले, अगर याद हो आपको, सेकंड या थर्ड क्लास में समझाया था कि जो कॉन्टैक्ट सेंटर ऑटोमेशन होता है यानी कि सीसीए, वो भी एसएफए का पार्ट है। तो वहाँ काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो गए थे कि सर सीसीए एसएफए का पार्ट कैसे है? तब मैं समझ गया था यार कि आपको अभी अंडरस्टैंडिंग का लेवल जो है ना वो काफ़ी बच्चों का थोड़ा नीचे, इसलिए बोलता हूँ डाउट पूछा करो। आपके डाउट पूछने से ना मुझे पता चलता है कि आपका अंडरस्टैंडिंग का लेवल कहाँ है, और इवन ये भी मैं आइडिया लगा पाता हूँ कि यार किस चीज़, किस तरीके से चीज़ों को और सिंप्लीफाई किया जाए और एग्जाम्पल्स दिए जाएँ, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। खैर अब देखो यहाँ पर मैं बात करने लग रहा हूँ आपसे सबसे पहला वाला जो हमारा इकोसिस्टम का पार्ट है अपना S F A solutions provider, ठीक है। S F A solutions provider, solutions provider अपना लिख लेना आगे। जब हम इसकी बात करते हैं ना तो इसमें बेसिकली होता क्या है आपका, ये लोग यहाँ पे एक कंप्लीट आईटी सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। आईटी सॉल्यूशन या फिर जो आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं वो टू सपोर्ट बिजनेस। एक बार इसकी लैंग्वेज लिखाता हूँ, टू सपोर्ट बिजनेस, यानी कि जो भी आपका बिजनेस है उसको सपोर्ट करने के लिए जो आईटी सॉल्यूशंस है वो प्रोवाइड करवाए जाते हैं, ठीक है। इंक्लूडिंग, अब देखें ना बिजनेस में क्या-क्या आता है। अब आपको और थोड़ा सा अंदर लेके चलता हूँ। यहाँ पर एक होता है एससीएम, ये क्या होता है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट, इसे बोलते हैं सप्लाई चेन मैनेजमेंट। तो अब समझ रहे हो इसका जो एरिया है ना वो यही नहीं है कि सीआरएम तक ही सीमित हो। एसएफए में आपका एससीएम भी आ जाता है, ईआरपी भी आ जाता है। ईआरपी अब थोड़ा सा याद आ रहा है, इसका फुल फॉर्म मैंने क्या बताया था, enterprise resource, enterprise resource planning, है ना, enterprise resource planning, resource resource planning, clear है। तो ये चीज हो गई आपकी एक तो ईआरपी, और तीसरा क्या हो गया आपका सीआरएम, यानी कि जो customer relationship management होता है उसमें भी अपने आईटी सॉल्यूशंस प्रोवाइड करता है। तो समझ रहे हो जो एसएफए सॉल्यूशंस का जो इकोसिस्टम में पार्ट है ना, ये बस आपका सीआरएम तक सीमित नहीं है, इसमें ईआरपी कंपनीज आती हैं, एससीएम आता है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट। तो जो सीआरएम का पोर्शन है ना, इसमें ये क्वेश्चन भी कभी-कभी पूछ लेते हैं कि सप्लाई चेन मैनेजमेंट क्या होता है। ये एक्चुअली पार्ट है आपका मार्केटिंग का, लेकिन हमें पढ़ना पड़ रहा है सीआरएम में क्योंकि चीजें यहाँ से जुड़ी हुई हैं, ठीक है। समझते हैं जरा एक बार सप्लाई चेन मैनेजमेंट, और यहाँ से ना आपको इसके बारे में भी ज्ञान मिलेगा कि एक कंपनी का टच पॉइंट क्या होता है, ठीक है, कंपनी का टच पॉइंट क्या होता है। तो मैंने आपसे क्या बोला, हर चीज को बताने की ना जो एक कहाँ डालना है क्या चीज, वो यार बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। चलो इसको ना एससीएम को दिखाता हूँ। एससीएम की बात करते हैं और ये क्वेश्चन आपका बन सकता है, ठीक है, इसको अच्छे से समझना। ये इसका फुल फॉर्म तो आपने देख ही लिया, सप्लाई चेन मैनेजमेंट होता है। इसका एक बार डेफिनेशन लिखाता हूँ। इट इज द, क्या बोलोगे भाई, it is the centralised management. क्या होता है ये आपका सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट है, सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट ऑफ द, किसका सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट है भाई, फ्लो ऑफ गुड्स, ठीक है, किसका है भाई, flow of the goods and सर्विसेज, ठीक है। ये आपका जो आपको पता है भाई दो चीज़ें हम ऑफर करते हैं, या तो प्रोडक्ट या फिर गुड्स ऑफर करेंगे या फिर सर्विसेज ऑफर करेंगे, ठीक है। And includes all processes, and includes all processes, processes, ठीक है, यानी कि सारी प्रोसेस इसमें इंक्लूड होती हैं जिसमें कि that transform, that transform raw materials, यानी कि आपके जितना भी आपका रॉ मटेरियल है ना उसको ट्रांसफॉर्म करने से लेकर के फाइनल प्रोडक्ट बनाना, ठीक है, raw material into final product, तो इसको बोला जाता है सप्लाई चेन मैनेजमेंट। यानी कि आपका रॉ <coughs> एक सेकंड, टू फाइनल प्रोडक्ट, एक सेकंड मैं जरा पानी पीता हूँ। <clears throat> तो देखो अब क्या हो जाएगा, इनटू फाइनल प्रोडक्ट, और इससे होगा क्या फाइनल प्रोडक्ट से दैट, या फिर यहाँ से लिखो टू मैक्सिमाइज, क्या करने के लिए टू मैक्सिमाइज, क्या मैक्सिमाइज करना होता है किसी भी कंपनी को, आपकी जो क्वालिटी है उसको मैक्सिमाइज करना है, क्योंकि रॉ मटेरियल वगैरह आएगा वहां पर अगर आपका अच्छा मैनेजमेंट रहेगा तो वो अच्छी क्वालिटी का आएगा, ठीक है। टू क्वालिटी और डिलीवरी, ठीक है, सबसे बड़ी बात इसमें यही है, डिलीवरी आपकी यहाँ पे अच्छी जो है सर्विस आपकी प्रोवाइड होनी चाहिए डिलीवरी के टाइम। और आपका जो सी एक्स है, क्या मैक्सिमाइज करना है, quality, delivery, customer experience, C X का मतलब समझते हो ना, एंड आपकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है, यानी कि आपकी कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी तो बढ़नी चाहिए। अच्छा, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको कहीं बताया था कि यार हमारी कम, ये एक विजन दिया था किसी ने अपने मॉडल में कि आपको क्या करना होता है ना अपनी कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाने के लिए आपका बिल्कुल जो मैन्युफैक्चरिंग का चल रहा है ना वहां पर भी ध्यान देना है। ये पॉइंट आपका किसी मॉडल में बताया था, बताओ जरा उस मॉडल का नाम क्या है। समझ रहे हो, हर चीज यार एवरीथिंग इज रिलेटेड। तो बहुत यार एक सिस्टमेटिक वे में लगाने में ना, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, बहुत टाइम लगा है मुझे हर चीज़ को कि हर जगह लगाने में कि यहाँ ये पढ़ाना है, यहाँ ये पढ़ाना है। तो जब आप ये बोलते हो ना कि सर ये, ये एक, एक काम करते हैं सर इतनी क्लास रख लेते हैं, क्या मतलब है उसका? वैसे भी आपका भी कुछ क्लासेस में तो खत्म ही होने वाली है चीज़ें, हाँ इतने इंपेशेंट बैठे रहते हो कि क्या बोलूँ। खैर यार क्या बता रहा था, एससीएम में आपको ये समझ आया। तो यहाँ पर बेसिकली क्या है, ये आपका पूरा मैनेजमेंट होता है कि आप पूरी गुड्स एंड सर्विसेज का, यानी कि रॉ मटेरियल से लेकर के फाइनल प्रोडक्ट बनाने तक आप पूरा अपना क्या-क्या मैनेजमेंट यूज कर रहे हो। इवन यहाँ पर आपका फाइनल प्रोडक्ट बन गया और सपोज क्या होता है, अब सपोज करो मेरा कोई मटेरियल, आपकी जो कंपनी थी उसने मैन्युफैक्चरिंग कुछ ऐसी कर दी कि जो आपका फाइनल प्रोडक्ट बना है वो कैसा हो गया, डिफेक्टिव हो गया। कैसा हो गया आपका फाइनल प्रोडक्ट, डिफेक्टिव हो गया। तो वो जो डिफेक्शन हुआ है ना उसकी वजह से आपका प्रोडक्ट का जो रिटर्न सिस्टम है, तो जो रिटर्न सिस्टम है वो भी आपका किसमें इंक्लूडेड होता है, ये भी आपका एससीएम में इंक्लूडेड रहता है, ठीक है। तो इस पूरे को संभालने के लिए यहाँ पर क्या प्रोवाइड किया जाता है बताओ। अब इतनी बड़ी चीज़ है, इतना बड़ा मैनेजमेंट है, तो इसको संभालने के लिए कोई ना कोई सॉफ्टवेयर या फिर आईटी सोल्यूशन लगेगा कि नहीं लगेगा? अरे बोलो हाँ। तो बस यही तो हो जाता है इसका ऑटोमेशन, जहां हमने कोई आईटी सोल्यूशन लगा दिया कि यार इस तरीके से चीजें करनी है, वहां पे कोई एक बंदा ना हटा, बंदा हटा करके हमने कोई वहां पे आईटी सोल्यूशन प्रोवाइड कर दिया, तो बस वहीं आपका हो जाता है ऑटोमेशन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो कंपनीज होती हैं वो एससीएम भी प्रोवाइड करती हैं आईटी सोल्यूशन, यानी कि जो आपका सेल्स फोर्स सेल्स फोर्स ऑटोमेशन का पार्ट है, वो सप्लाई चेन मैनेजमेंट भी है, समझ पा रहे हो? और it is the first step of a CRM. आप सीआरएम में जो प्रोडक्ट देने जा रहे हो, सर्विस देने जा रहे हो, वो बनी तो रॉ मटेरियल से ही होगी। और गार्टनर ने यही तो बताया था, यही विजन तो दिखाया, इसलिए तो मैंने आपको गार्टनर का मॉडल पहले कराया हुआ है। अब मैं आपको लेकर के आ रहा हूँ इसके आर्किटेक्चर पे, समझ पा रहे हो चीज़ों को? तो फटाफट से हाँ बोलो। और रिटर्न सिस्टम ये याद रखना, जितने भी पॉइंट्स बनाए बताए हैं मैंने, तो ये देखो मैंने क्या बताया आपको, जो सोर्स है यानी कि आपका जो रॉ मटेरियल है वो सप्लाई मैनेजमेंट में आता है। Then आपका जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, प्रोडक्टिविटी और एफिशिएंसी हो गई आपकी। Then इसके अलावा आप डिलीवरी कर रहे हो, यानी कि जो डिलीवरी एंड लॉजिस्टिक्स हो गया, ठीक है, डिलीवरी और लॉजिस्टिक्स का जो पार्ट है वो भी। इसके अलावा आपका रिटर्न सिस्टम, ये सभी किसके पार्ट्स होते हैं, ये आपके सप्लाई चेन मैनेजमेंट के पार्ट होते हैं। बात की गहराई तक पहुँच पाए, क्लियर हो गया? आज के बाद कभी ऐसे क्वेश्चन में फंसोगे तो नहीं? हाँ चलो अब देखते हैं यार ये ईआरपी क्या है। अब बेसिकली इनकी कंपनीज भी, आपका जो एक क्वेश्चन पूछा था सेल्स फोर्स करके ना, उस पर भी एक बार आते हैं। वेट अ सेकेंड यार। अच्छा एक चीज और, अभी मैंने आपको कंपनी टच पॉइंट भी बताया था ना, यहाँ पे होता है देखो कंपनी टच पॉइंट का मतलब क्या होता है कि आपकी कंपनी कितनी बार यहाँ पे रॉ मटेरियल के लिए या फिर आपका रॉ मटेरियल हो गया या फिर कोई कॉस्टिंग वगैरह हो गई, मैन्युफैक्चरिंग के टाइम चीज हो गई, तो कितनी बार आपकी कंपनी का जो प्रोडक्ट और सर्विस है, क्या है, प्रोडक्ट एंड सर्विस है, वो इनिशियल से लेकर के फाइनल सेल तक, यानी कि इनिशियल का मतलब क्या होता है, स्टार्टिंग फेज, यानी कि रॉ मटेरियल से लेकर के फाइनल सेल होने तक वो मटेरियल के साथ में आप जो कंपनी है उसका सप्लाई चेन के साथ कितनी बार इंटरेक्शन हुआ है, ठीक है। तो जो एससीएम है यानी कि जो आपका सप्लाई चेन मैनेजमेंट है, it oversees, it oversees the touch point, the company touch points, ठीक है, यानी कि कंपनी टच पॉइंट को ओवरसी कौन करता है, तो ये भी आपका एससीएम करता है। समझ में आ रही है बात? तो इसको नोट डाउन कर लो, कंपनी टच पॉइंट को ओवरसी कौन करता है, तो एससीएम करता है, ठीक है। क्लियर हो रही है ना बात? इसको नोट डाउन करिए। और फिर और क्या करोगे भाई, एससीएम अब इतना ही आपको इसमें याद रखना है, इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा। Then यहाँ पे यार ईआरपी की बात करते हैं। <laughs> और यहाँ पर एक चीज़ और यार, ये ये समझ गए हो ना, आपकी सप्लाई चेन मैनेजमेंट में जब हम इसको सॉफ्टवेयर या फिर IT solution के थ्रू मैनेज करते हैं ना, तो आपकी जो प्राइसिंग है या फिर प्रॉफिटेबिलिटी है वो कैसे बढ़ती है, क्योंकि जब आप एक अच्छे तरीके से रॉ मटेरियल से लेकर के फिनिशिंग तक का ध्यान रखोगे, यहाँ पे पैसा सेव करोगे, पूरा मैनेजमेंट आपके पास रहेगा, तो अल्टीमेटली प्रॉफिटेबिलिटी आपकी बढ़ के आएगी, ठीक है। Now enterprise resource planning ये क्या होता है, तो ध्यान से समझना, इसकी भी डेफिनेशन लिखा ही देता हूँ, ठीक है। ईआरपी की भी लिख लो। ईआरपी क्या ईआरपी क्या होता है आपका, it refers to a type of system, it refers to a type of type of software type of software that an organisation That an organisation, यानी कि ये क्या है आपका एक type of type of software है जिसे कि ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगा, यूज करेगा, यूजेस टू मैनेज, क्या मैनेज करने के लिए, day to day activity, day to day activity. जैसे कि डे टू डे एक्टिविटी में क्या आ जाता है, ध्यान देना, इसमें आपका अकाउंटिंग आ जाएगी, ठीक है। जो अकाउंटिंग वाला, जो अकाउंटिंग वगैरह होती है ना, वो ईआरपी सॉफ्टवेयर इसमें आपका जो ईआरपी है वो यूज़ होता है। जैसे कि आपका प्रोजेक्ट मैनेजमेंट हो गया, ठीक है। तो ये सब याद रखना, एग्जांपल्स जो बता रहा हूँ। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी आपका ईआरपी का ही टाइप होता है। देन आपका रिस्क मैनेजमेंट हो गया, ठीक है, क्या हो गया, रिस्क मैनेजमेंट हो गया। तो ये भी किसका पा, पार्ट होता है, आपका ईआरपी का पार्ट होता है, ठीक है। तो ईआरपी समझ गए आप लोग। ये बस एक छोटी सी डेफिनेशन के थ्रू ही पूछा जाएगा, ज़्यादा कुछ इसमें नहीं पूछेंगे, ठीक है। ईआरपी हो गया। देन आपका क्या होता है, सीआरएम यहाँ पे होता है। सीआरएम आपको कैसे लगाना है यहाँ पर आप समझ ही समझ ही गए होंगे। यहाँ पे आपको वो अंडरस्टैंडिंग काम आएगी जो आपने पेन के फाइव प्रोसेस मॉडल में मल्टी चैनल इंटीग्रेशन में पढ़ा है। सीआरएम में क्या किया जाता है आपका, ये ऐसा सॉफ्टवेयर हम यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं जिससे कि जो सेल्स है आपकी वो बूम हो पाए। और एक चीज़ और, कुछ लीड्स वगैरह आई हैं, ठीक है, आपकी जो सेल्स टीम है उसके पास में लीड वगैरह आई, तो उसका यहाँ पर मैनेजमेंट करने का काम आप कौन करेगा, यहाँ पे आपका एक सॉफ्टवेयर कर देगा, ठीक है। जो आपका सॉफ्टवेयर होता है पर्टिकुलर एसएफए सॉफ्टवेयर, ठीक है, जो सॉफ्टवेयर बन के आता है उसमें आपका लीड मैनेजमेंट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको याद हो, कल मैंने बताया था कि किसी कस्ट-, कोई कस्टमर आपका, जैसे आप कोई फ़ोन यूज़ नहीं कर रहे हो तो आपको वो क्या करेगा, कुछ पर्क्स देगा कि आप ये डेटा यूज़ कर लो, ये कर लो, तो उसकी पूरी लिस्ट अलग से रहती है, ठीक है, उस सबका मैनेजमेंट। तो सेल्स टीम को बहुत ज़्यादा यहाँ पे ईजीनेस हो जाती है क्या करने में, अपने कस्टमर्स से डील करने में, और जो मैनेजमेंट है ना, सेल्स मैनेजमेंट, उसको भी बहुत ज़्यादा आसानी होती है, और जो आपका प्रॉफिटेबिलिटी है इससे बहुत ज़्यादा बढ़ती है, ठीक है। बढ़ती कैसे है कि अगर आपका जो सेल्स पर्सन है या फिर सेल्स एग्जीक्यूटिव है वो अच्छा परफॉर्म कर पा रहा है, उसको ईजीनेस हो रही है सारी चीज़ें परफॉर्म करने में, तो वो बड़ी आसानी से जल्दी जल्दी काम करता जाएगा और जल्दी जल्दी जो डील्स होती हैं ना उनको क्लोज करेगा, ठीक है। और जितनी ज़्यादा डील्स आप क्लोज करोगे, जितनी ज़्यादा सेल्स आप यहाँ पे करोगे अपनी, उतना ही ज़्यादा आपकी कंपनी को फ़ायदा होगा। एक बात याद रखना हमेशा, एक लाइन होती है आपका बिजनेस में, कहाँ पे है यार, यहाँ देखो, एक लाइन होती है बिजनेस में कि survival of business, survival of business depends on the, depends on the sales, ठीक है। यानी कि आप जितनी ज़्यादा सेल्स करोगे उतना ज़्यादा आपका बिजनेस जो है सर्वाइव करेगा। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि सेल्स और जो डील आपकी क्लोज हो रही है ना, जो आपकी सेल्स टीम काम कर रही है, वो जितना अच्छा परफॉर्म करेगी, उसके पास जितने अच्छे सॉल्यूशंस होंगे सॉफ्टवेयर के, वो उतना जल्दी ही उतना अच्छा आपको फ़ायदा होगा, आपकी कंपनी उतना अच्छा सर्वाइव कर पाएगी। सर्वाइव तो छोड़ो, फ़ायदा ही होगा, ठीक है। खैर ये हो गया यार। तो अब आपको ये समझ में आया कि ये क्या करते हैं, आपका ये इकोसिस्टम में आ जाता है पूरा का पूरा एस एफ ए सॉल्यूशंस, और ये इस तरीके के सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करवाते हैं। नाउ इसी के अंदर आपको क्या दिया जाता है ना, एक बहुत ही यार इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये आपका कॉन्फ़िगरेटर्स। कॉन्फ़िगरेटर्स क्या होते हैं, मैंने आपको बताया कई सारी कंपनीज हैं, ये करवा रही हैं वो करवा रही हैं। अब क्या होता है, कुछ होते हैं एस एफ ए स्पेशलिस्ट, ठीक है। कुछ कंपनीज क्या होती हैं S F A specialist. S F A बस समझ लेना इसको ध्यान से, ये अगर आपको कभी क्वेश्चन दिख जाए, ठीक है, क्योंकि आजकल मैं देख रहा हूँ ऐसे क्वेश्चंस चल रहे हैं। तो एस एफ ए स्पेशलिस्ट का मतलब क्या होता है कि ये आपका पर्टिकुलर सेगमेंट में डील करेगा। जैसे मैंने बात आपको एक एग्जांपल देता हूँ, सपोज करो मेरी कंपनी है एक लैपटॉप बनाने की, ठीक है, माई लैप माई लैपी करके मेरी एक कंपनी है और ये लैपटॉप बनाती है। अब यहाँ पर क्या करना है, मुझे एक पर्टिकुलर सेगमेंट के लिए कुछ सॉफ्टवेयर चाहिए कि जैसे मेरा कस्टमर आ रहा है तो उस कस्टमर को क्या है, लैपटॉप मेरा पूरा नहीं खरीदना, उसको अलग-अलग पार्ट्स खरीदने हैं मेरे लैपटॉप के, ठीक है, जिससे कि वो खुद उस लैपटॉप को बना पाए। तो इस केस में यहाँ पर कस्टमर क्या करते हैं ना कि कॉन्फ़िगरेटर सॉफ्टवेयर रहता है, ये मैं आपको इसकी डेफिनेशन लिखवा देता हूँ, ये क्या होते हैं, ये सॉफ्टवेयर बेस्ड एप्लीकेशंस होती हैं, सॉफ्टवेयर बेस्ड एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस होती हैं जिनमें क्या होता है आपका दैट फोकस ऑन, देखो यहाँ पे एक बार लिखवा देता हूँ, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन इंजन्स, ठीक है, software based application engines that allows, that allows, यहाँ पे लिख लो आगे, companies to configure, companies to configure, to configure complex products, complex products, complex products and services, and services. तो देखो यहाँ पर क्या होता है ना, ये एक सॉफ्टवेयर, एक आपका सॉफ्टवेयर बेस्ड एप्लीकेशन इंजन होता है। इसमें क्या होगा कि आपका एक कस्टमर है, उसे सपोज करो आपके लैपी में जो फंक्शनलिटीज हैं उसे वैसी नहीं चाहिए, तो वो बताता है कि मुझे अपने में ऐसा ऐसा चाहिए और वो आपसे अलग-अलग मटेरियल लेके जाता है। तो अब ये जो कॉन्फ़िगरेटर्स होते हैं ना, कॉन्फ़िगरेटर्स वाली जो एप्लीकेशंस होती हैं, इंजन होते हैं, इनमें वो डेटा पूरा सेव रहता है। यानी कि एक कोई कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट अगर बनाना है तो उसमें पूरा कॉन्फ़िगरेशन रहेगा कि इसमें आपका ये ये सामान लगना है, ऐसा ऐसा होगा। तो जो आपका कस्टमर है वो भी डायरेक्ट कॉन्फ़िगरेटर के पास जा सकता है कि मुझे वो प्रोडक्ट बनवाना है, उसका मेरे पास सामान का मतलब मुझे ये मटेरियल चाहिए है, तो ये सीधा आपको उस एप्लीके-, उस इंजन के थ्रू आपको बताता जाएगा कि आपका ये सामान लगेगा, ये लगेगा, और कस्टमर उसको आराम से ले पाएगा। कस्टमर के लिए ईजी हो गया। दूसरी बात, अगर कस्टमर कंपनी से भी यहाँ पे कांटेक्ट करता है और कंपनी उस कॉन्फ़िगरेटर के पास जाती है और वो कॉन्फ़िगरेटर क्या करेगा आपका, अ, आप कंपनी को बता देगा कि ऐसा ऐसा है, उस कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट को बनाने के लिए आपका ये सभी, अ, मटेरियल लगना है या फिर ये सभी आपको चीज़ें चाहिए होंगी, तो वो कंपनी वहाँ से ले पाएगी, कंपनी के लिए भी ईजी हो गया, ठीक है। तो ये काम होता है कॉन्फ़िगरेटर्स का, बस इतना सा ध्यान में रखना, ज़्यादा डिटेल में इसके नहीं जाते हैं, ठीक है। और यही कॉन्फ़िगरेटर यानी कि अलग-अलग जैसे अलग-अलग फील्ड में डील करते हैं जो सॉफ्टवेयर, उनको ही बोला जाता है S F A specialist. Clear हो गया। चलो अब यहाँ पर आपका मैं क्या बता रहा था, जो इकोसिस्टम है उसका सबसे पहला पार्ट क्या हो गया था अपना एस एफ ए सॉल्यूशंस। तो आपको समझ में आया ये एस एफ ए सॉल्यूशंस में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। नाउ अब हम बात करेंगे हार्डवेयर एंड इंफ्रास्ट्रक्चर वेंडर्स की, ठीक है। तो ये बहुत ईजी है, इसको थोड़ा सा देखना, कलर एक बार चेंज कर लेता हूँ। देखो इसको थोड़ा ध्यान से समझना अब कि इसमें क्या-क्या होता है। आपका हार्डवेयर एंड इंफ्रास्ट्रक्चर वेंडर्स का क्या काम होता है कि ये आपकी कंपनी को, यानी कि आपकी कंपनी के जो सेल्स एग्जीक्यूटिव वगैरह हैं या फिर आपके मैनेजमेंट एग्जीक्यूटिव हैं, उनको ऐसा हार्डवेयर और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करवाओ कि आपने यहाँ ये जो सॉल्यूशंस आपको यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं, इंजन प्रोवाइड करवा पा रहे कर आपको क्या मिला यहाँ से, एप्लीकेशन मिल गया, कोई इंजन मिल गया या फिर कोई सॉफ्टवेयर मिल गया। अब उस सॉफ्टवेयर के कंपैटिबल आपके पास में हार्डवेयर भी तो होना चाहिए। उस हिसाब के आपके पास लैपटॉप होने चाहिए, सिस्टम होना चाहिए पूरा कंपनी के पास, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए कि वो ये सभी एप्लीकेशन को संभाल सके, वो रन कर पाए आपकी अच्छे से। तो बस यही हो जाता है हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर में। और इसमें सबसे पहले जो कंसल्ट किया जाता है वो सेल्स जो आपके एग्जीक्यूटिव है उनसे किया जाता है, क्योंकि इसको रन किसे करना है, जो आपके सेल्स एग्जीक्यूटिव है उनको ही रन करना है। तो ऐसा होना चाहिए कि जो भी पोर्टेबल डिवाइसेस हैं, यानी कि जो आपके सेल्स एग्जीक्यूटिव के पास डिवाइस है या फिर जितने भी आपके पूरा सेल्स एनवायरनमेंट है, उसमें आपका जो डेटा है वो पूरा सेंट्रलाइज्ड सिस्टम से पूरा यहाँ पे क्या होना चाहिए, एक तरीके से बंधा हुआ होना चाहिए, ठीक है। ऐसा ना हो कि आपका सेंट्रल में कुछ और डेटा जा रहा है, इनके पास में आधा डेटा है, फिर उनका डेटा सिंक्रोनाइज्ड ही नहीं है। तो सिंक्रोनाइजेशन होना बहुत ज़रूरी है और वो सिंक्रोनाइजेशन करने के लिए आपके पास टेक्नोलॉजी, हार्डवेयर और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए, ठीक है। बस यही बात होती है इसमें। देन अगर हम सर्विसेज की बात करते हैं, ये समझ पा रहे हो ना, हर एक एस्पेक्ट को अपने दिमाग में डालते जाओ, ठीक है। और जो एग्जाम ओरिएंटेड ज़्यादा है थ्योरी वाला, वो मैं आपको लिखवाता भी जा रहा हूँ, ठीक है ना। <coughs> अब देखो सर्विसेज की बात करते हैं। इसमें हो जाता है कि आपको अलग-अलग, अब जैसे आपने अपना सॉफ्टवेयर ले लिया, हार्डवेयर ले लिया, अब आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको सिखाने के लिए भी कुछ चाहिए, तो ट्रेनिंग वगैरह करानी है आपको अपने सेल्स एग्जीक्यूटिव वगैरह की, ठीक है। तो उसके लिए आप जो सर्विसेज ले रहे हो अगली कंपनी से या फिर अगले आपके जो अगला कंपनी आपको दे रही है, प्रोवाइड करवा रही है, कोई प्रोवाइडर है, तो उसको बोल देते हैं सर्विसेज, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, इसमें ज़्यादा कुछ खास है भी नहीं, नॉर्मल सी बात होती है। तो अब यहाँ पर ना आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि ये जो पूरा का पूरा एस एफ ए इकोसिस्टम बन रहा है, ये किस टाइप का बिजनेस है? बी टू बी है, बी टू सी है, या फिर कैसा है, बी टू जी है? तो आप देख पा रहे होगे ये तो बी टू बी बिजनेस चल रहा है सर। यहाँ पे एक कंपनी को एस एफ ए सॉल्यूशंस क्या कर रहे हैं, किसी बिजनेस को ही तो प्रोवाइड करवा रहे हैं। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर इंफ्रास्ट्रक्चर क्या कर रहा है, आप बिजनेस को यहाँ पे कुछ ना कुछ चीज़ दे रहे हो, सर्विसेज भी किसी बिजनेस को दे रही हैं। किसी बिजनेस के द्वारा किसी बिजनेस को कोई चीज़ दी जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं, बी टू बी बोलते हैं। तो याद रखना पूरा का पूरा जो एस एफ ए होता है वो क्या है आपका, एक बी टू बी है, ठीक है। क्या है ये आपका, एक बी टू बी है। क्लियर है, याद रखना ये चीज़ अच्छे से। ये क्वेश्चन मतलब काफी बढ़िया क्वेश्चन है ये, समझ में आ गया ना। तो अब देखो कहाँ से आप चले एस एफ ए से और सारी चीजें आपको क्लैरिफाइड हो गई होंगी। नाउ थोड़ा सा एक चीज़ और देखना, अगर आपसे ये क्वेश्चन कहीं कहीं पूछा जाता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अच्छा बनता है इससे, कि जो एस एफ ए सॉफ्टवेयर होते हैं, यानी कि जो आपका ऑपरेशनल सी आर एम में जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो किस किस चीज़ को मैनेज कर पाएंगे। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया लीड मैनेजमेंट हो गया और ये सब बातें सी आर एम की जब हम बात कर रहे थे।
कहाँ चला गया, देखो यहाँ पे जब हम बात कर रहे थे किसकी, CRM के अंदर, तो ये पॉइंट आपको थोड़ा सा अच्छे से देखना है, तो कुछ चीज़ें लिखवा रहा हूँ उनको नोट डाउन करो। कहाँ चला गया आपका, देखो एस एफ ए सॉफ्टवेयर, ये क्या-क्या काम परफॉर्म करता है, ठीक है ना, जो आपके एस एफ ए सॉफ्टवेयर्स होते हैं इनकी क्या-क्या फंक्शनैलिटी है बेसिकली। तो यहाँ पर लिख लो फंक्शनैलिटी, तो क्या-क्या फंक्शनैलिटी होती है इनकी। तो इसमें देखो फर्स्ट वाला आपका क्या हो जाता है, कोटेशन एंड प्रपोजल जनरेशन, ठीक है, quotation and proposal generation, proposal generation. अब इसका मतलब क्या हुआ, इसमें क्या होता है ना कि आपका जो सेल्स पर्सन है उसको अब जैसे आपका कोई अब कस्टमर है आपके सामने, ठीक है, उस कस्टमर को आपका कोई प्राइस बतानी है तो उस प्राइस या फिर प्रपोजल आपको बताना है। तो अब जो प्राइस और प्रपोजल है वो आपका जो सेल्स पर्सन है वो थोड़ी ना डिसाइड करेगा, वो तो कंपनी एक डिसाइड करके रखती है। तो कंपनी क्या करती है ना, आपका मैंने क्या बताया यहाँ पे क्या होते हैं, एक सेंट्रल आपका सिस्टम हो गया जिसमें सारा का सारा डेटा सेव है और फिर वो आपका पूरा सिंक्रोनाइज है, जितने भी डिवाइसेस या फिर जितनी आपकी टेक्नोलॉजी या फिर जो हार्डवेयर आपके सेल्स पर्सन के पास अवेलेबल है। वो क्या करता है ना, किसी कस्टमर को उसे क्या करना है, कुछ प्राइसिंग वगैरह देनी है, तो वो क्या करेगा, प्रोडक्ट का कोड डालेगा सीधा। वो क्या करेगा, प्रोडक्ट का कोड डालेगा, उसके पास जो भी एप्लीकेशन है उसके अपने हार्डवेयर के थ्रू उसमें प्रोडक्ट का कोड डालेगा, डिटेल डालेगा और उसमें उसके पास सारा का सारा डेटा आ जाएगा कि कंपनी ने जो है क्या चीज़ें कर रखी हैं। और वो हाँ, उसमें आपका ये भी होता है कि आप कस्टमर का ये भी डालोगे, कस्टमर की लोकेशन क्या है, ठीक है, कस्टमर की लोकेशन क्या है, कस्टमर किस टाइप का है, कौन से सेगमेंट के अंदर आ रहा है, वेल के अंदर आ रहा है या फिर आपका मतलब किस टाइप का कस्टमर आ रहा है, जो हमने सेगमेंटेशन कर रखा था अलग-अलग तरीके से, तो उसमें कौन से सेगमेंट के अंदर का कस्टमर है और कई सारी चीज़ें उसमें डाली जाती हैं। उसके अंदर फिर जैसे ही आप डालोगे, आपने पहले से उसमें अपनी प्राइसेस वगैरह सेव करके रखी हैं कंपनी के अपर जो लेवल है, बस आपको जो आपका वहाँ पे सेल्स पर्सन है उसको डेटा आ जाता है कि आपका अगर इस टाइप का कस्टमर है उसको आपको ये, ये आपको उसको प्रपोजल देना है, ठीक है, ये प्रपोजल देना है। प्रपोजल क्या होता है, जो भी आप वैल्यू प्रपोजिशन उसे प्रोवाइड, प्रोवाइड करने वाले हो, ठीक है, ये प्रपोजल देना है और आपको ये प्राइसिंग बतानी है हमारे प्रोडक्ट की और ये सर्विसेज वगैरह बतानी है, ठीक है। तो बस वो अपना सीधा जो है अपने, अ, कस्टमर से या फिर जो उसका प्रोस्पेक्ट है बेसिकली, जो उसकी लीड है, उससे वो बात करेगा और उसे अपना जो भी चीज़ें हैं वो उसे अपना प्रपोजल दे देगा, ठीक है। तो इससे प्रोसेस जो है कितनी ज़्यादा फास्ट हो गई है, उसे बार-बार नहीं पूछना पड़ रहा कि इसका मैं क्या करूं। इस अगर अलग-अलग टाइप के कस्टमर होते हैं ना, तो उससे प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ती है कि आप कस्टमर को जान करके उसे आप अपने हिसाब से प्राइसिंग डिसाइड कर सकते हो, आपका कस्टमर किस हिसाब का है, क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये आता है कोटेशन एंड प्रपोजल जनरेशन में, जो कि एक एस एफ ए सॉफ्टवेयर का काम होता है। देन सेकंड पार्ट यहाँ पर क्या आ जाता है आपका, जो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है प्रोडक्ट कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। क्या होता है प्रोडक्ट कॉन्फ़िगरेशन, प्रोडक्ट कॉन्फ़िगरेशन होता है। नाउ समझना जरा इसको ध्यान से, यहाँ पे जो चीज़ मैंने आपको अभी ऊबर कॉन्फ़िगरेटर्स में बताई है ना, बस वही है कि आपका ऐसा सॉफ्टवेयर जो कॉन्फ़िगरेटर्स यहाँ पे बना के दे रहे होते हैं। कॉन्फ़िगरेटर में मैंने आपको क्या बताया, या तो मैं यहाँ पर आया हूँ, देखो मैं यहाँ पर ये कस्टमर बन के आया, मैंने कहा मुझे मेरे लैपटॉप में ये बना के देना है, मुझे आपका मतलब मुझे ऐसा लैपटॉप बना के दो जिसमें ये चीज़ ये यहाँ पे लग रहा हो, ये वहाँ पे, ये वहाँ पे, ठीक है। मैंने अपना पर्सनल पीसी बनवाया, तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन में मुझे मैं जाके सीधा का सीधा क्या करूँगा, कॉन्फ़िगरेटर से यहाँ पे कॉन्टैक्ट करूँगा या फिर अपना सेल्स पर्सन, जो सेल्स पर्सन है उसे बताऊँगा कि ये ये चीज़ चाहिए, तो वो क्या करेगा, सीधा अप्लाई कर देगा अपने इस वाले सॉफ्टवेयर में, किसमें भाई, प्रोडक्ट कॉन्फ़िगरेशन के थ्रू, और उसे यहाँ पे पूरा डेटा निकल के आ जाएगा। क्लियर है? अरे बोलो हाँ। अगर इसमें आप ये समझ पा रहे हो क्या कॉन्फ़िगरेशन किसी भी लैपटॉप का कैसे किया जाता है? सपोज करो मैंने कहा कि मुझे मेरे लैपटॉप में हार्ड ड्राइव चाहिए दूसरा वाला, ठीक है। हार्ड ड्राइव मैंने कहा कि आ, मुझे यहाँ पे S S D hard hard drive कैसी चाहिए, एस एस डी चाहिए, एच डी डी नहीं चाहिए। तो उसने कहा ठीक है एस एस डी लगा देते हैं। फिर आपने कहा कि मुझे क्या चाहिए है, अपनी स्क्रीन जो है एल सी डी चाहिए, ठीक है, एल सी डी चाहिए, तो उसने कहा ठीक है एल सी डी लगा देते हैं। फिर आपका आपने कहा मुझे लाइटिंग वाला कीपैड चाहिए, ठीक है, लाइटिंग कीबोर्ड चाहिए, जो आपका कीबोर्ड होता है लैपटॉप का, तो फिर आपने कहा ठीक है लाइटिंग वाला कीबोर्ड लगा देते हैं। तो इसके थ्रू जब आप अपने उस सॉफ्टवेयर में डालोगे ना ये सारी की सारी चीज़ें कि एक प्रोडक्ट ऐसा चाहिए, कॉन्फ़िगरेटर्स का काम ही होता है, वो हर चीज़ की इस तरीके से आपको प्राइसिंग बता देंगे कि आपका जो भी रॉ मटेरियल यूज़ होना है या फिर जो भी यूज़ होगा उसकी प्राइसिंग निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो वो आप अपने कस्टमर को डिलीवर कर पाओगे अच्छे से। क्लियर हो गया? तो हर चीज़ एक ना एक चीज़ रिलेटेड है, ठीक है। इसलिए मैंने बोला कि एस एफ ए जो है वही असलियत में ऑपरेशनल सी आर एम है। समझ में आ रही है बात? अब देखो आगे क्या होता है फिर आपका इसका थर्ड पार्ट, इसमें आ जाता है कॉन्टैक्ट मैनेजमेंट। अब समझ में आ रहा है जो पहले बच्चे पूछ रहे थे कि सर ये सी सी ए जो है यानी कि कॉन्टैक्ट सेंटर ऑटोमेशन है, वो कैसे आपका इसके अंदर आ गया एस एफ ए के अंदर। तो जो कॉन्टैक्ट मैनेजमेंट है ना वो भी आपका सेल्स फोर्स ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर ही तो कर रहा है, वो तो बस एक पार्ट है कॉन्टैक्ट मैनेजमेंट, किसका, एस एफ ए का। इसमें क्या कर रहे होते हैं कॉन्टैक्ट मैनेजमेंट में, इसमें आप जो भी अपने कस्टमर से बात कर रहे हो, कस्टमर का जो भी आपके पास डेटा आ रहा है कि उसकी अगर कोई प्रॉब्लम आपने सुनी है, फिर आप सेल्स के टाइम पे कोई भी रिकॉर्डिंग वगैरह कर लेते हैं हम, तो वो पूरा सिंक्रोनाइज हो जाता है कि आपकी कोई कस्टमर की आपने आईडी बनाई और उसमें आपने उसका पूरा का पूरा डेटा जो है वो सिंक्रोनाइज कर दिया कि ये कस्टमर की ये वगैरह डिमांड है और सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। इसमें इवन आपका अगर आपको किसी कस्टमर को ईमेल भेजना है तो वो ईमेल कैलेंडर भी इसमें सेव हो जाता है, ठीक है। तो कस्टमर से आपको कॉन्टैक्ट करने के लिए जितनी भी ज़रूरी चीज़ें चाहिए हैं वो इसके अंदर आ जाती हैं। आप मेल करना चाहो, ऑटोमेटेड कॉल लगाना चाहो उसे, ठीक है। क्या होता है ऑटोमेटेड कॉल्स भी इसके थ्रू ही लगाई जाती हैं। आप लोगों को जो मैंने कल बताया ना कि ऑटोमेटेड कॉल्स आती हैं कहीं कहीं से, तो वो जो ऑटोमेटेड कॉल होती है ना वो इस सॉफ्टवेयर के थ्रू ही आती है। इसमें कोई आपका बंदा काम नहीं कर रहा, उसके लिए तो ईजी हो गया, बार बार उसे याद नहीं रखना पड़ेगा। उसे पता है कि अगर इसने आप उसने क्या किया, कैलेंडर में ऐसा लगा दिया कि थ्री मंथ तक अगर ये कस्टमर रिचार्ज नहीं कराता है तो उसको आपको कॉल करनी है, तो वो ऑटोमेटेड कॉल आपके पास आने लग जाएगी, ठीक है। ये होता है आपका किसके थ्रू, कॉन्टैक्ट मैनेजमेंट के थ्रू होता है। सारी चीज़ें दिमाग में घुस रही हैं ना, फटाफट से हाँ बोलते जाओ, ठीक है। चलो फोर्थ नंबर पे फिर आपका क्या आ जाएगा, पाइपलाइन मैनेजमेंट, ठीक है, क्या होता है ये आपका पाइपलाइन मैनेजमेंट होता है, पाइपलाइन मैनेजमेंट। तो इस पाइपलाइन मैनेजमेंट में क्या किया जाता है ना, इसमें आपका पूरा का पूरा जो सेल्स साइकिल है वो कवर हो जाती है। क्या होता है, ये है आपकी ये, वेट अ सेकेंड, देखो यहाँ से आपका क्वेश्चन भी उठ सकता है, तो इसको अच्छे से नोट करो कि ये पाइपलाइन मैनेजमेंट क्या होता है। It is the process of, it is the process of, किसकी प्रोसेस होती है भाई, managing the entire, managing the entire sales cycle, entire sales cycle, यानी कि आपकी जो पूरी की पूरी सेल्स साइकिल है उसको मैनेज करने की प्रोसेस। इसमें क्या होता है, ये पूरी सेल्स साइकिल होती क्या है, आपको मैं जरा सेल्स साइकिल के बारे में बताता हूँ। इसमें क्या होता है ना कि आपको आइडेंटिफाई करना होता है प्रोस्पेक्ट को, identifying prospect, identifying prospects. Then आपका फिर क्या हो जाता है, अ, आपके, अ, एस्टिमेटिंग सेल्स पोटेंशियल, ठीक है, आपका जो सेल्स पोटेंशियल है वो एस्टिमेट करना होता है। इसके अलावा फिर आपका हो जाता है कि आपको अपनी जो लीड्स हैं उनको मैनेज करना है, ये सभी का सभी इसमें आ जाता है, मैनेजिंग लीड्स मैनेज करनी है आपको, ठीक है। फिर इसके बाद हो गया आपका, आपको इनिशिएट करना है, देखो initiating and managing customer relationship, initiating and managing customer relationship, managing customer relationship, customer relationship हो गया, ठीक है, रिलेशनशिप। तो ये भी आपका किसमें आ जाता है, सेल्स साइकिल के अंदर ही आ जाता है। अरे बोलो हाँ, क्लैरिफाइड हो रही है क्या चीज़। और आपको क्या करना है कि आ, अपनी जो सेल्स होती है ना उनको भी फोरकास्ट करना है। तो फोरकास्ट का मतलब क्या होता है, सेल्स के बारे में एक तरीके से भविष्यवाणी करना। तो ये भी एक मतलब सॉफ्टवेयर क्या करेगा ना आपका, कि आपका जो प्रीवियस आपने सेल्स करी है उसके बेसिस पे ये एक हाइपोथेटिकल आपको डेटा दिखा देगा कि आने वाले टाइम में अगर आप ऐसा ऐसा करोगे तो आपकी ये सेल्स होंगी। तो ये भी आपका किसके अंदर आता है, पाइपलाइन मैनेजमेंट के अंदर आता है, ठीक है। तो ये भी आपका एक सॉफ्टवेयर हो गया। अरे बोलो हाँ, क्लियर हो रही है क्या चीज़ें, सारी बात समझ में आ रही है। तो सेल्स फोरकास्टिंग याद रखना, सेल्स फोरकास्टिंग जो है वो भी आपका किसका पार्ट है, एस एफ ए का ही पार्ट होता है। क्या बोल रहा हूं मैं, सेल्स फोरकास्टिंग। तो ये क्वेश्चंस जो है ना वो अलग-अलग आपको घुमा घुमा के पूछेगा, लेकिन कभी भी कंफ्यूज मत होना, जो मैं बताता जा रहा हूँ ना उसे बस हमेशा ध्यान में रखना, ठीक है। अब देखो ये फोर्थ नंबर पे हो गया, देन इसमें और क्या आ जाता है, फिफ्थ नंबर पे आपका अब लीड मैनेजमेंट, ठीक है ना। लीड मैनेजमेंट में क्या मतलब है कि इसमें सीधा सीधा कस्टमर को ज़्यादा, सॉरी जो आपका सेल्स पर्सन है उसे ज़्यादा ज़्यादा मतलब ऐसे, अ, परेशान नहीं होना पड़ेगा, उसे पर्टिकुलर पता है कि एरिया वाइज मेरी लीड ये रहेगी, कस्टमर वाइज आपकी लीड जो है वो ये रहेगी, यानी कि कस्टमर का सेगमेंटेशन कर दो और उसके ही थ्रू आप अपनी लीड लगा दो कि अपना जो एक कस्टमर है उसके पास ये, ये वो ये सर्च कर रहा है, वो ये सर्च कर रहा है, ठीक है। क्योंकि एक कंपनी ऐसा तो है नहीं कि एक ही टाइप का मोबाइल बनाएगी या फिर एक ही टाइप का लैपटॉप बनाएगी, अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन अलग-अलग बजट सेगमेंट में बना रही होगी, तो उसके हिसाब से आपको लीड लेनी होती है और उनका मैनेजमेंट करना होता है, तो वो बहुत ईजी हो जाता है सॉफ्टवेयर के थ्रू, ठीक है।
चलो ये हो गया। फिर आपका यहाँ पे इंसेंटिव मैनेजमेंट हो गया और अपना इवेंट मैनेजमेंट हो गया। देखो इवेंट मैनेजमेंट, इवेंट मैनेजमेंट यानी कि कोई आपको इवेंट वगैरह करना है कंपनी के अंदर ही आपकी मैनेजमेंट के साथ में, तो ये सब आता है, ठीक है। इसमें ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, बस देख लो। इवेंट मैनेजमेंट होता है, फिर आपका इंसेंटिव, इंसेंटिव मैनेजमेंट होता है, यानी कि आपका कब सैलरी बढ़नी है, क्या बढ़नी है, अंदर की बातें, ठीक है। तो ये सब भी आपका किसमें आता है, सेल्स फोर्स ऑटोमेशन के अंदर आता है। आई होप अब आपको पूरी क्लैरिटी आ गई होगी कि सेल्स फोर्स ऑटोमेशन में क्या-क्या चीज़ें हैं। इसके अंदर भी जहाँ-जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं वो हमने समझ लिए हैं। तो अब आपका क्या हो गया, ये तो टच पॉइंट्स है खैर, यहाँ पर अब आपका क्या हो गया, ये खत्म, सेल्स फोर्स ऑटोमेशन फिनिश, यानी कि आपका जो सीआरएम, आपका जो ये ऑपरेशनल सीआरएम है ये फिनिश हो गया। बस थोड़ा सा हम नेक्स्ट वाली क्लास में सर्विस ऑटोमेशन देखेंगे, देन एनालिटिकल वाला पार्ट देखेंगे। इसके बाद में आपका क्या बचता है भाई, कोलैबोरेटिव सीआरएम, ठीक है। ये दोनों देख करके फिर हमारा यहाँ पर सीआरएम की जो कहानी है वो फिनिश हो जाएगी और फिर हम बढ़ जाएंगे मार्केटिंग की तरफ। तो आपको समझ में आ रही है सारी की सारी चीज़ें कैसे हम कर रहे होंगे। और एक बात समझो यहाँ पे यार, एक चीज़ यहाँ पे ये जो मैं जो भी प्रोवाइड करवा रहा हूँ ना, इसमें ऐसा तो है नहीं कि आपको मैं उठ के बिल्कुल मैंने करा दिया। इन सभी चीज़ों को एक सिस्टमेटिक वे में लेकर के आने में, ये मैं, मैं ना जब पढ़ाता हूँ तो ये सोचता हूँ कि एक मैं हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ, और एक दूसरा मैं हूँ जो कि मुझे कुछ नहीं आता, मैं उसको पढ़ा रहा हूँ। तो अभी मैं आपको ये चीज़ें ऐसे डिलीवर कर पाता हूँ कि बहुत ईजी वे में आपको समझ में आ जाए। तो इन सब में बहुत मेहनत लगती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको कोई भी चीज़ बस आया और शुरू कर दी, है ना। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो उठाओ पहले उनको पूरा, बिल्कुल जो क्रीमी लेयर होती है ना चीज़ों की, वो उठा करके आपको इस तरीके से लेके आओ कि आपको ईजी वे में समझ में आए। तो इन चीज़ों को समझो और जो भी फिर आपके डाउट्स होते हैं वो पूछना। और फिर अभी मुझे जो है थोड़ा सा दो तीन दिन के लिए, तीन दिन के लमसम तो लग जाएंगे, एडमिट होना है मुझे, थोड़े टेस्ट वगैरह कराने हैं, ठीक है। तो उसमें अभी आपका टाइम लगेगा, इसके बाद में हम मार्केटिंग वगैरह पे काम करेंगे, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं यार। और अगर आपको सेशन अच्छा लगे सेशन को शेयर और लाइक किया करिए, ठीक है। ये सब बातें हैं। और आई थिंक कि मैं ज़्यादा बोलता भी नहीं क्योंकि यार आदत नहीं है मेरी, और दूसरी बात कि टीचर को बोलना अच्छा भी नहीं लगता, ठीक है। कोई भी टीचर हो, अगर आपको अच्छा लग रहा है then you should do it, ठीक है। और बस यार यही सब है, और क्या बोलना था, मुझे एक्चुअली बताया गया है कि ये सब बोलना है, और ठीक है ये सब है। बाकी आप अच्छे से पढ़ते रहिए और मेहनत करते रहिए, ठीक है। मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। सीआरएम को जल्दी फिनिश करेंगे और मार्केटिंग पे आएंगे, ठीक है। सो सेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.